हर्याना H9PM नुश्यानल में आप सबता स्वागत है आई आपको कराते हैं खबरों से खरकुदा में डॉक्टर सेथी के अमर हस्पताल में अब आधुनिक ओटी का हुआ निर्मान अब खरकुदा में ही मिलेगी आधुनिक चिकित सा सुवीधाई आखों की हर तहे के इलाज व कीम बनाई थी उदेश्य यह था कि जो अवैद रूप से कलोनी काट रहे हैं या फिर जिनोंने बगेर परमीशन के निर्मान कारिया किया हुआ है उनके यहां जा करके कारवाई करें और उन्होंने जो अवैद निर्मान किया हुआ है उसको तोड़ दे अब जो पहली कारव प्लानिंग विबाग को आशंका है क्योंकि वहां पर चार बार पहले भी टाउन प्लानिंग विबाग कारवाई कर चुका है टाउन प्लानिंग विबाग की तरफ से मंदीप कुमार गुलिया जी थे और जे ही थे अनील वे और भी स्टाफ था इसके अलावा डूटी मजस् और वे बिल्डिंग इंस्पेक्टर मुकेश कुमार भी मोजूद रहे और पहले दोजेसी भी मंगाई गई थी लेकिन जो रहोत्तक बाइपास का जो पॉइंट है वहां पर काफी दूरी तक काफी समय लग गया वहां जो मिट्टी डाली हुई है रस्ते बनाने के लिए उस मि को कुरेद्धा गया जंग जंग से गड्डे बनाए गए ताकि यहां रास्तों को खुर्दबुर्द किया जा सके और जो मुखे कनेक्टिविटी बाइपास से थी उन कनेक्टिविटी को भी खुदाई करके वहां पर गड्डे किये गई पांच वी बार ये कारवाई की करीब आठ लोगों के खिलाब एफ यार विदर्ज हो चुकी है अब मुझूदा स्तिती में जो मिट्टी का मामला है तो इस बारे में उन्होंने इन्फोर्समेंट विंग को भी इतला दी थी और जिनके जो विंग इंचार्ज हैं जनक सिंग जी एसेचो हैं जो इसके जुटा लिया है अब वहां पर एक कोठडा है जो टूबल वाडा है कोठडा है टाउन प्लानिंग भी बाग अब उस बारे में भी नोटिस दे सकता है उसे भी अगली कारवाई में तोड सकता है टाउन प्लानिंग भी बाग के अधिकारियों का कहना है कि बार बार से जो या मिशिनगी प्रियोग की जाती हैं अब उन तक भी आच पहुंच सकती हैं ऐसी प्लानिंग टाउन प्लानिंग भी बाग कर रहा है कारवाई तो बाइपास पर और भी होनी थी लेकिन समय अधिक लगने के कारण एक ही जंगे पर कारवाई हो पाई आगे आने वाले से दियम है जो वो खरकोदा नगरपालिका की भी परशाचक हैं और करीब 40 लोगों को नोटिस दिये जा चुके हैं कि उन्होंने बगएर परमीशन के निर्मान कारिया किये हैं और उन पर अब वो कारवाई शिकंजा कस रहे हैं कारवाई आगे भी की जा सकती हैं तो आप सभी मिशन ले और फिर कलोनी काटे थाकि उन्हें किसी भी परकार की कोई प्रेशानी ना हो सके दिल्ली में हुई सरसथ मीन श्कूल नेटबोल चैंपिंशिप मी प्रिताप स्कूल की व्रिंदा नी अंडर-79 वर्ग मी रोज़त पदक जीतकर हर्यना प्रदीश वे प्रिताप स्कूल खर्खुदा का नाम रोशन किया पधक्विजेता विरंदा का विद्याले प्रांगण में पाहुचने पर द्रणाचारीय अवोर्डी ओंप्रिकाश दहिया, प्राचारिया दया दहिया, अकेडमिक डारेक्टर, डॉक्टर सुवोध दहिया, नेटबॉल कोच, संसार दहिया वे विरंदा की पिता ललित कुमा प्रताप विद्याले प्रबंधन समीती वे अपने परिवार को दिया व्रिंदा के पिता ललिप कुमार ने बताए कि व्रिंदा नरसरी कख्षा से प्रताप विद्याले में ही पढ़ रही है। कहा कि NSS का मुख्य उदिश्य स्वेम सेविकाओं का स्वैचिक सामुदाइक सेवा की माध्यम से व्यक्तित्व और चरित्र विकास करना है। कि अगवाई में स्वामी विविकानन को याद करते हुए उन्हें पुष्पांजली अर्पित की गई, इस दुरान रेड़क्रोस से शशी महता, सुनिल राना विराजवाला आदी मोजूद रहे। प्रिताप स्कूल खर्खुदा देश की अगरनी सिक्षन संस्था। अपने बच्चे की उजवल फविश्य के लिए प्रिताप स्कूल खर्खुदा में दाखिला कराएं, यहां छात्रों का आधुनिक सिक्षा स्विधाओं के साथ सर्वांगिन विकास किया जाता है। जिससे प्रिताप स्कूल में पढ़ेफे छात्र जच, I.S., H.C.S., लेटिनेंट, डॉक्टर वे इंजुनियर्स के साथ उच्चे पदों को शिशोभित कर रहें और खेलों में देश के लिए मेडल प्राप का देश का नाम रोशन कर रहें हैं। उसे बनी रहने के लिए शानल को लाइक, सब्सक्राइब और शेर जरूर करें। धन्यवाद।